Welcome to new lesson. कल के लेसन में हमने एक कैंपेन बनाया था स्कूल एडमिशन वाला। हमारा जो लैंडिंग पेज था वो ये था, प्लस, अ, जो हमारा थैंक यू पेज था वो हमारा ये था। तो कल हमने एक कैंपेन बनाया था, उसके अंदर हमने तीन, अ, एड ग्रुप बनाए थे और देन हमने उसके अंदर ads बनाई थी। ठीक है, आज हम उस कैंपेन के अंदर एड एक्सटेंशंस बनाएंगे, देन हम उसके अंदर नेगेटिव कीवर्ड बनाएंगे, देन हम उसके अंदर bid modifier का यूज करेंगे। ठीक है जी, सो पे क्लोज अटेंशन। सो ये रहा मेरा कैंपेन, इसे हम, अ, क्लिक करते हैं। अब मुझे बनानी है एक्सटेंशंस, तो मैं कहाँ जाऊंगा, मैं जाऊंगा ads एंड एक्सटेंशंस के अंदर। देन यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है एक्सटेंशंस का, राइट। तो अब मैं आऊंगा एक्सटेंशंस के अंदर और मैं करूंगा यहां से प्लस। अब कौन सा एक्सटेंशन बनाना है मुझे, तो मैं बनाता हूं साइट लिंक एक्सटेंशन। और ये मैं कहां लगा रहा हूं एक्सटेंशन, कैंपेन पे। कौन से कैंपेन पे, स्कूल एडमिशन। तो इस कैंपेन के अंदर तीन एड सेट थे, तो ये साइट लिंक एक्सटेंशन तीनों एड सेट पे लग जाएगा। ठीक है, साइट लिंक टेक्स्ट का लिखता हूं मैं, बेस्ट स्कू-, बेस्ट स्कूल इन गुड़गांव लिख देता हूं, बेस्ट स्कूल इन, uh, गुड़गांव, और, uh, डिस्क्रिप्शन लिख देता हूं soft B two is, uh, awarded, नहीं, uh, डिस्क्रिप्शन लिख देता हूं मैं योर चाइल्ड्स, नहीं, we are committed towards your child growth, या we are committed for your child growth, या अगर इसमें लिख दूं सॉफ्ट बी टू। ओके, तो अभी मेरे माइंड में कुछ आ नहीं रहा कि मैं डिस्क्रिप्शन लिखूं क्या, तो जस्ट मैं रैंडम ऐसे ही कुछ टाइप कर देता हूँ। ठीक है, जस्ट ऐसे ही रैंडम लिख दे रहा हूँ, और अगेन ये भी समझ नहीं आ रहा तो इसको भी लिख देते हैं रैंडम। और, uh, फाइनल यूआरएल हम अपने लैंडिंग पेज का यूआरएल उठा के यहाँ पे डाल देते हैं। देन ठीक है जी, परफेक्ट। अगेन ये डिस्क्रिप्शन को इग्नोर करो आप, मेरे माइंड में भी कुछ आ नहीं रहा कि यहाँ पे लिखें क्या, तो जस्ट ऐसे ही मैंने कुछ रैंडम उठा के लिख दिया है। Then site link to extension, site link to भी, अ, हम बना देते हैं और यहाँ पे हम डाल देते हैं आर लोकेशन और, अ, लिख देते हैं वी आर, या फिर लिख देते हैं जस्ट 3 किलोमीटर अवे फ्रॉम हुडा, ठीक है, और जस्ट इतना ही लिख देते हैं और इसका डिस्क्रिप्शन जस्ट रैंडम लिख देते हैं, फाइनल यूआरएल में वही डाल देता हूँ, ठीक है। ये दो डाल दिया, बाकी मुझे साइट लिंक यूआरएल ऑप्शन का भी कुछ करना नहीं है, ये मुझे आपको, आप लोगों को समझाना है। और एडवांस ऑप्शन में डिवाइस प्रेफरेंस वगैरह मुझे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इसको मैं हर जगह दिखाना चाहता हूँ। एज सच मोबाइल मेरी प्रेफरेंस नहीं है, ना मेरे पास कोई शेड्यूल है इसके लिए, राइट। तो मैं इसको जस्ट कर देता हूँ सेव। तो ये एक एक्सटेंशन बना हमारा, ये बना हमारा साइट लिंक एक्सटेंशन, ठीक है। तो प्लस करके हम और एक्सटेंशन बना सकते हैं। तो और एक्सटेंशन क्या बनाए, तो हम बना देते हैं कॉल आउट एक्सटेंशन, ठीक है। अगेन कैंपेन लेवल पे लग रहा है। और कॉल आउट टेक्स्ट ये मैंने थोड़ा सा इसके लिए कुछ लिख के रखा था, आई बिलीव मुझे साइट लिंक के लिए भी लिख के रखना चाहिए था, तो यहाँ पे मैं ये लिख देता हूँ जो ये मैंने लिख के रखा है, लिख के रखा नहीं है, किसी दूसरी वेबसाइट से मैंने उठाया था। <laughs> वेल इक्विप्ड लैब और मॉडर्न कंप्यूटर लैब, ठीक है, एक और ऐड कर देते हैं ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी। और अगेन एडवांस ऑप्शन में mobile preference again as such कुछ है नहीं, इसको कर देते हैं सेव, ठीक है। अब दो एक्सटेंशन लिख दिया हमने, ऐसे ही प्लस करके हम और एक्सटेंशन लिख सकते हैं। आप लोगों को पता ही है कि आप वो कैसे एक्सटेंशन लिख सकते हो, ठीक है। तो बाकी मुझे यहाँ से बताने की ज़रूरत है नहीं आप लोगों को, आप वैसे ही बाकी एक्सटेंशन भी जो भी आपको चाहिए। ये दो मेजर थे, साइट लिंक एक ज़रूरी था, एक कॉल आउट एक्सटेंशन ज़रूरी था। अगेन अगर आप कॉल कराना चाहते हो देन आप कॉल एक्सटेंशन डाल सकते हो, मैसेज आप चाहते हो तो डाल सकते हो, देन, uh, बाकी एज सच कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, राइट। तो ये तो एक चीज़ हो गया, uh, सिंपल, जो कि आप यहाँ पे एक्सटेंशन बना सकते हो, ठीक है। अब हम बात करते हैं, अब हम जाते हैं कीवर्ड्स के ऊपर। अब कीवर्ड्स के ऊपर एक यहाँ पे है Negative keywords, है ना। अब देखो, क्योंकि हमने अभी नया कैंपेन बनाया है तो हमारे पास पास्ट कोई डेटा नहीं है, राइट। पास्ट हमारे पास कोई डेटा नहीं है रिगार्डिंग कीवर्ड्स। अगर मेरे पास कोई पास्ट डेटा नहीं है रिगार्डिंग कीवर्ड्स, तो मैं ये भी मेरे लिए जानना मुश्किल है कि मैं किन कीवर्ड्स को नेगेटिव कीवर्ड बनाऊं, है ना। मेरे लिए ये भी जानना मुश्किल है कि मैं किन कीवर्ड्स को नेगेटिव कीवर्ड्स बनाऊं। होता क्या है इन रियल लाइफ, जब आप ये सर्च टर्म्स देखोगे तो लोग, लोग जो भी कीवर्ड सर्च कर रहे हैं, जो भी टर्म सर्च कर रहे हैं आपकी एड ढूँढने, एड ढूँढने के लिए, वो टर्म यहाँ दिखती है, राइट, वो टर्म यहाँ दिखती है। तो आप उस टर्म को क्लिक करके उसे चाहो तो नेगेटिव कीवर्ड बना सकते हो, या आप यहाँ से पूरा डेटा डाउनलोड कर लो और जिन जिन टर्म्स को आप नेगेटिव कीवर्ड बनाना चाहते हो उसे उठा के आप नेगेटिव बना लो। बहुत ही सिंपल है, राइट। अभी हमारे पास एज सच कोई टर्म्स है नहीं जिन्हें हम नेगेटिव बनाना चाहते हैं, तो हम कुछ जेनेरिक टर्म्स को नेगेटिव बना देंगे। तो मैं नेगेटिव बनाने के लिए क्या क्लिक करूंगा, प्लस नेगेटिव कीवर्ड्स, और यहाँ पे मैं कुछ नेगेटिव कीवर्ड्स ऐसे ही डाल दूंगा, जैसे कि मैंने डाल दिया मान लो चीप, है ना, और मैंने डाल दिया वर्स्ट, है ना, और चीप डाल दिया, वर्स्ट डाल दिया, और हाँ ये दो चीजें डाल देते हैं, चीप और वर्स्ट, और इसे कर देते हैं सेव, राइट। तो ये दोनों आप देख सकते हो, ये हमारे नेगेटिव कीवर्ड बन गए, है ना। और ये कौन से नेगेटिव कीवर्ड है हमारे, broad match, broad match negative keyword, ठीक है। ब्रॉड मैच नेगेटिव कीवर्ड में क्या होता है, अगर वर्स्ट कीवर्ड के अंदर आएगा जो भी यूजर सर्च कर रहा है तो उस, तो उस यूजर को मेरी एड नहीं दिखेगी, ठीक है, बहुत ही सिंपल। तो यहाँ मैंने नेगेटिव कीवर्ड डाल दिया, ठीक है, बहुत ही आसान। सबसे पहले मैंने डाला एड एक्सटेंशन, देन मैंने डाला नेगेटिव कीवर्ड। अब मैं वापस जाता हूँ स्कूल एडमिशन पे। अब सपोज करो मैं इस पे bid modifier लगाना चाहता हूँ। bid modifier में क्या लगाना चाहता हूँ कि भैया अगर कोई मोबाइल डिवाइस, अभी देखो मेरा सीपीसी क्या रखा है मैंने सिक्सटी रुपीज, बट मैं क्या करना चाहता हूँ कि भैया अगर कोई मोबाइल से सर्च करे ना तो मैं बीस परसेंट ज्यादा देने के लिए तैयार हूँ, ठीक है। तो मैं जाऊंगा डिवाइसेस के अंदर, ये रहा मोबाइल फोन मेरा, इसको मैंने यहाँ से क्लिक किया और इसको इंक्रीज कर दिया मैंने ट्वेंटी परसेंट और इसको मैंने कर दिया सेव, ठीक है। तो ये bid modifier मैंने लगा दिया किसका, मोबाइल फोन का। और टैबलेट का मैं क्या करता हूँ कि भैया टैबलेट का मैं बीस परसेंट कम दूंगा, है ना। तो टैबलेट का मैं कर देता हूँ डिक्रीज और इसका कर देता हूँ मैं सेव, राइट, बिल्कुल परफेक्ट। तो इसको मैंने कर दिया कि भैया ये होगा तो ये सिचुएशन मेरे पास आ जाएगी बिट्स के केस में, राइट। तो वापस अब मैं कैंपेन पे आता हूँ, मैं जाता हूँ इधर से कैंपेन के अंदर, ये रहा मेरा स्कूल एडमिशन। तो हमने इसमें क्या कर दिया, हमने इसमें एक्सटेंशन लगा दिए, हमने नेगेटिव कीवर्ड लिख दिए, हमने डिवाइसेस बेस्ड पे अपना बिड एडजस्टमेंट लगा दिया। अब अगर आप चाहते हो gender wise bid, bid adjustment लगाना तो वो भी लगा सकते हो, बट अगेन एज सच कुछ जरूरत नहीं है अभी जेंडर वाइज हमें बिड एडजस्टमेंट इसमें लगाने की, बट अगर लगाना हो तो आप यहाँ से जाके ये मेल फीमेल आ रहा है, इसे क्लिक करके आप इंक्रीज या डिक्रीज यहाँ से बिड एडजस्टमेंट कर सकते हो, ठीक है। ऑडियंसेस की अभी हमें यहाँ जरूरत है नहीं, ऑडियंसेस मैं आपको समझाऊंगा जब हम डिस्प्ले कैंपेन करेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हो कितना ज्यादा ईजी है जस्ट हमने नेगेटिव, अ, कीवर्ड लगाए और, अ, बाकी दो काम हमने किए। अब आपको करना क्या है, जब आप लाइव कैंपेन्स रन करोगे तो आपको इस कैंपेन को रन करना है और देन आपको देखना है, डेटा मॉनिटर करना है कि क्या-क्या डेटा आ रहा है, क्या-क्या नंबर्स आ रहे हैं, किन-किन कीवर्ड से सर्चेस आ रहे हैं, कैसा सीटीआर है, कैसा कन्वर्जन रेट है। और उस डेटा के बेस पे आप, आपको अब क्या करने हैं, उस डेटा के बेस पे आपको करने हैं इंप्रूवमेंट्स। बहुत ही सिंपल, ठीक है। तो इस कैंपेन में हमने क्या यूज किया था, हमने यूज किया था मैनुअल सीपीसी। बाकी बिड्स, बाकी जो बिडिंग टाइप्स है मैं वो आपको वो भी समझा चुका हूं कि वो बिडिंग टाइप्स काम कैसे करती हैं। आगे के लेसन्स में मैं आपको उन बिडिंग टाइप्स को यूज करके ads भी बना दूंगा, बट 95% ऑफ द टाइम्स आप मैनुअल सीपीसी को ही लेके ऐड बनाओगे, क्योंकि आपका सबसे ज्यादा कंट्रोल मैनुअल सीपीसी के ऊपर है, ठीक है जी। तो होप, आई होप कि आपको ये लेसन क्लियर है एंड मेक श्योर कि आप प्रैक्टिस कर रहे हो। अगर आप जस्ट इन लेसन्स को ऐसे ही देखोगे और आप ऐड बनाना, बनाओगे नहीं, अगर आप ट्रैकिंग कोड इंप्लीमेंट नहीं करोगे, देन आपको ज्यादा कुछ चीजें समझ आएंगी नहीं, आप बाकी चीज, आप चीजों को क्या करते रहोगे, भूलते रहोगे, है ना। तो मेक श्योर कि आप, अ, प्रैक्टिस कर रहे हो, आपने वेबसाइट बनाई हुई है और आप कॉन्स्टेंटली प्रैक्टिस कर रहे हो, और जो भी आपके डाउट्स हैं आप, अ, वो लाइव चैट के थ्रू हमारी वेबसाइट पे जाके आप हमसे पूछ भी सकते हो, ठीक है। So thank you so much for this lesson, uh, for watching this lesson.